अगर आपने क्वालिफिकेशन किया, ग्रेजुएशन किया है किसी भी फील्ड में, तो यहाँ पे आप एलिजिबल। तो नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पे 500 के आसपास वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी और इसकी लास्ट डेट है यहाँ पे फरवरी 26 2024। हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? वेलकम है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में बात करेंगे IDBI बैंक की तरफ से निकलने वाली जॉब अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी होने वाली है उन लोगों के लिए जो कि बैंक में जो है वो जॉब करना चाहते हैं। तो यहाँ पे इस वीडियो में हम देखेंगे इसकी इंपॉर्टेंट डेट्स पहले देखेंगे और बात करेंगे यहाँ पे पोस्ट और वैकेंसी क्या रहने वाली है, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, age limit क्या रहेगी, एग्जाम पैटर्न किस तरह का रहेगा, क्या कंटेंट रहेगा, सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे किस बेसिस पे होगा, सैलरी कितनी मिलेगी और लास्ट में देखेंगे कि अप्लाई कैसे करना है। तो दोस्तों इस वीडियो में फुल डिटेल्स में बात करने वाला हूं इस जॉब अपडेट के बारे में, तो इस वीडियो को स्टार्ट टू एंड तक देखना और बिल्कुल भी स्किप मत करना। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको मेंशन किया गया admissions to IDBI PGDBF 2024 to 2025, last date for submission क्या रहेगा, लास्ट डेट क्या रहेगी, स्टार्ट डेट क्या रहेगी। तो यहाँ पे कट ऑफ डेट जो है eligibility criteria of age और क्वालिफिकेशन की, यानी जो आपकी एज और qualifications जो होने चाहिए वो इससे पहले पहले की डेट में हो जाना चाहिए। आपकी एज जो भी काउंट करनी है या फिर आपके qualifications के जो ऊपर जो डेट मेंशन होगी वो इससे पहले होनी चाहिए, तो ही आप यहाँ पे एलिजिबल हो। अब स्टार्ट डेट क्या होगी इसे इसमें जो है वो अप्लाई करने की, तो है फरवरी 12 2024 और इसकी लास्ट डेट है यहाँ पे फरवरी 26 2024। और इसी के साथ साथ इसकी जो पेमेंट ऑफ एप्लीकेशन की फीस और इंटीमेशन चार्ज जो आपको पे करना है उसकी भी लास्ट डेट यही रहने वाली है फरवरी 26 2024। Tentative date of online test यहाँ पे आपको दी गई है मार्च 17 2024। ओके, अब बात करेंगे यहाँ पे पोस्ट के बारे में, तो पोस्ट यहाँ पे आपको मिलेगी। ओके, पहले यहाँ पे देख लेते हैं कि क्वालिफिकेशन क्या है। तो essential qualification graduate in any discipline from a recognised university, यानी अगर आपने क्वालिफिकेशन किया, ग्रेजुएशन किया है किसी भी फील्ड में, तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो। बात करेंगे यहाँ पे एज की, तो यहाँ पे मिनिमम 20 इयर्स और मैक्सिमम 25 इयर्स की एज होनी चाहिए। डेट ऑफ ऑनलाइन टेस्ट ये हमने जो है वो देख लिया ऑलरेडी, इसके बारे में बात कर ली है, मार्च 17 2024। नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करें तो यहाँ पे 500 के आसपास वैकेंसी आपको देखने को मिल जाएगी। अच्छा, ये आपको पूरा डिस्ट्रीब्यूशन दे रखा है कास्ट वाइज कि किस कास्ट के लिए यहाँ पे कितनी वैकेंसी है। दोस्तों यहाँ पे 500 वैकेंसी है, बहुत ही अच्छा मौका है। ओके, आगे बात करेंगे eligibility criteria और एज के बारे में। तो एजुकेशनल क्वालिफिकेशन तो हमने देख लिया कि भाई आपका अगर ग्रेजुएशन है किसी भी फील्ड में तो यहाँ पे आप एलिजिबल हो। एज के बारे में भी हमने बात कर ली है। ओके, अब एजुकेशनल क्वालिफिकेशन और एज आपको इस डेट तक ही काउंट करनी है। ओके, और यहाँ पे आपको एक की डेट्स दे रखी है कि 31 जनवरी 1999 से लेके आपके 31 जैन 2024 इसके बीच में, यानी ये दोनों डेट भी इंक्लूसिव है। ओके, तो इन दोनों के बीच में जो डेट है वहां पे आपका डेट ऑफ बर्थ जो है वो इन दोनों डेट के बीच में होना चाहिए, तो आप यहाँ पे एलिजिबल हो। तो ये आपको एक की पॉइंट दे रखा है डेट्स को आपको समझाने के लिए। ओके, तो 20 इयर्स फिर से मैं बता देता हूं, इसकी मिनिमम ईयर्स ऑफ एज रहेगा और मैक्सिमम ईयर्स जो है वो 25 यहाँ पे रहने वाला है। तो इसकी एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो या फिर किसी और गवर्नमेंट एग्जाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो तो हमारे एक्सक्लूसिव प्रिपरेशन पैक में आप एनरोल कर सकते हो, जिसमें Quantitative Aptitude और Reasoning के लेक्चर्स आपको मिलेंगे, all in one best selling हमारा मटेरियल मिलेगा जो कि हेल्पफुल है सभी तरह की गवर्नमेंट एग्जाम्स के लिए। 300 प्लस मॉक टेस्ट आपको मिला, मिल जाएंगे इसमें, जो कि आपको एक्सपीरियंस कराएंगे, रियल एक्सपीरियंस कराएंगे आपको एग्जाम का। तो बहुत ही अच्छा अरेंजमेंट है, तो एक बार जरूर से चेकआउट कर लेना। आगे यहाँ पे बात करेंगे सैलरी की, कि भैया सैलरी यहाँ पे कितनी मिल जाएगी। तो स्टाइपेंड आपको एक पहले रहेगा ट्रेनिंग पीरियड, 6 महीने की ट्रेनिंग पीरियड रहेगी जिसमें आपको स्टाइपेंड फिक्स रहेगा यहाँ पे 5000 पर मंथ। अब उसके बाद यहाँ पे इंटर्नशिप पीरियड रहेगा 2 महीने का, उसमें आपको यहाँ पे 15,000 मिल जाएगा पर मंथ। ओके, यानी 6 प्लस 2 यहाँ पे आपका 8 महीना होगा, उसमें आपकी ट्रेनिंग भी आ गई और उसमें आपका इंटर्नशिप हो गया। अच्छा, उसके बाद आपको जो है initial period, okay, shall be posted as an OJT on the job training, आपको ये रखा जाएगा 4 महीने at any of the banks branches. Okay, फिर इसके बाद ये खत्म हो जाने के बाद 4 महीने आपको ऑन द जॉब ट्रेनिंग रखा जाएगा 4 महीने के लिए। ओके, इसके बाद after joining the bank services as junior assistant manager grade O के लिए subject to successful completion of the PGDBF course compensation, उसमें आपका सीटीसी कुछ आपको देखने को मिल जाएगा 6.14 लाख से 6.50 लाख क्लास ए सिटी के लिए। ओके, तो बहुत ही अच्छा पैकेज रहेगा, तकरीबन यहाँ पे 50,000 से भी ज्यादा आपका यहाँ पे पैकेज बनने वाला है। तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है एक, अगर आप इंटरेस्टेड हो तो अप्लाई जल्दी से कर देना। आगे बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसीजर, तो यहाँ पे दो ही है, फर्स्ट है आपका ऑनलाइन टेस्ट और सेकंड है आपका पर्सनल इंटरव्यू। अब क्या रहेगा एग्जाम पैटर्न में और क्या इसका कंटेंट क्या रहेगा, किस तरह का रहेगा, वो भी देख लेते हैं आगे। तो यहाँ पे एग्जाम का पैटर्न आपका ये है, ओके, इस तरह से है। अब कंटेंट क्या है, तो आपका logical reasoning, data analysis and interpretation, second है आपका इंग्लिश लैंग्वेज, थर्ड है आपका Quantitative Aptitude, फोर्थ है जनरल इकोनॉमी या फिर बैंकिंग अवेयरनेस। अब नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है वो सब टॉपिक से कितने आएंगे ये आपको लिखा गया है, बता दिया गया है, और उसी के मैक्सिमम मार्क्स भी आपको यहाँ पे मेंशन कर दिए, यानी 60 क्वेश्चंस यहाँ पे 60 मार्क्स के हैं, 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स के, सेम सिमिलरली ये भी ऐसा ही है। अब इसके लिए आपको टाइम ड्यूरेशन मिलेगा 2 आवर्स का। ओके, तो यहाँ पे तकरीबन आपके यहाँ पे बनते हैं, अ, 120 और 120 और 8 यहाँ पे 200 मार्क्स। ओके, यानी 200 क्वेश्चन आपको पूछेंगे 200 मार्क्स के, यानी 1 क्वेश्चन यहाँ पे 1 मार्क का रहेगा। चलिए आगे बात करते हैं यहाँ पे अप्लाई कैसे करना है, सबसे इंपॉर्टेंट कि भैया अप्लाई कैसे करना है, ये सब तो ठीक है, ओके, अप्लाई कैसे करें। तो यहाँ पे फर्स्ट है आपका, पहले आपको एप्लीकेशन रजिस्टर करनी है, फिर जो फीस जो होगी ओके वो आपको यहाँ पे पे करनी है। अब फिर से आपको मैं यहाँ पे जो रिमाइंड करा देता हूं उसकी डेट 12 फेब से लेके 26 फेब 2024 तक। अब आपको इसमें ऑनलाइन अप्लाई करना है और दूसरा कोई यहाँ पे मोड नहीं है। रजिस्ट्रेशन करने के दौरान, अच्छा उससे पहले आपको अपने फोटोग्राफ जो है वो स्कैन करने हैं, एक ब्लैंक पेज पे अपना सिग्नेचर करना है, उसको भी यहाँ पे स्कैन करना है, वहां पे आपको अपलोड करना होगा। अब आप जब रजिस्टर करोगे तो आपकी जो वैलिड ईमेल आईडी है और आपका जो एक्टिव मोबाइल नंबर है वो आपको यहाँ पे सबमिट करना है, क्योंकि जो भी आपका कांटेक्ट होगा, कम्युनिकेशन होगा आपके और इनके दरमियान, तो इसी के हो इसी के थ्रू होगा। एप्लीकेशन फीस के बारे में बात कर लेते हैं तो S C, S T, P W D के लिए यहाँ पे दो सौ रुपया है। ओके, ये आपका इंटीमेशन चार्ज है। अगर आप इसके अलावा कोई दूसरी कैटेगरी से हैं तो यहाँ पे आपका थाउजेंड रुपीज है। एप्लीकेशन फी भी इसमें आ गया और इंटीमेशन चार्ज भी इसी में आ गया। आगे एप्लीकेशन फीस यहाँ पे फिर से एक और बार ये कर दिया है। ओके, तो ये पूरा जो है वीडियो मैंने बनाया था कि यहाँ पे आप कोशिश करूँ कि सब कुछ इसमें क्लियर करा दूँ। यहाँ पे मैंने कोशिश की है कि आपको यहाँ पे सब कुछ समझा दूं। फिर भी अगर यहाँ पे आपको कुछ क्वायरी होती है तो कमेंट सेक्शन में आके कमेंट कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों को शेयर कर देना अगर आपको लगता है कि उनके लिए बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी होने वाली है। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।